नमस्कार, दोपहर वॉर में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ दीपा बाफिला। jammu Kashmir के पुलवामा में हुए आतंकी हमले और उसके बाद चले एनकाउंटर को लेकर आज सुरक्षा बलों ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ लहजे में कह दिया कि अगर घाटी में कोई भी बंदूक थामे हुए दिखाई देगा, पहले उसको अल्टीमेटम दिया जाएगा, सरेंडर करने के लिए कहा जाएगा, उसके बाद अगर सरेंडर वो नहीं करता तो फिर सेना बंदूक उस पर चला देगी, यानी कि कोई भी नहीं बचेगा जो घाटी पर हाथ में बंदूक लेकर आतंक फैलाने की कोशिश करेगा। सेना ने साफ लहजे में कहा और आम नागरिकों से भी अपील की सेना ने कि वो मुठभेड़ के वक्त इलाके में ना रहें और सेना का सहयोग करें। लगातार सेना की तरफ से पैगाम देने की कोशिश की गई तमाम jammu Kashmir की आवाम को कि वो सेना का सहयोग करें। जो वहां पर पत्थरबाजी करते हैं उनको भी नसीहत दी सेना ने। साफ लहजे में कहा कि इस बार सेना किसी को नहीं छोड़ेगी, चुन चुन कर हिसाब लेगी। और तीन जैशे के कमांडर को ढेर कर दिया गया कल मुठभेड़ में, ये भी सेना ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही बातें। और लगातार जिन जिन बातों का जिक्र किया सेना की तरफ से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिन बातों का जिक्र किया गया, उसके बाद से सवाल यही है कि क्या अब घाटी की तस्वीर बदलेगी, अब इसका असर दिखाई देगा? क्योंकि लगातार पहले भी वही बातें कई दफा की गई, लेकिन उसके बावजूद भी हम देखते हैं घाटी की हालत जस की तस बनी हुई है। jammu Kashmir के पुलवामा में जो आतंकी हमला हुआ उसमें हमने 45 जवानों को खो दिया, जिसके बाद पूरा देश गमजदा है।
And this is a message and a request to all the mothers. Please tell your children to surrender. There is a very good surrender policy being initiated by the government so that they can join the mainstream and pursue with their life and the future course. Otherwise, anyone, as I said earlier, anyone who has picked up a gun will be killed and eliminated. You know it better than me in Kashmir, kitne Ghazi aaye, kitne chale gaye. So there's nothing new in it. All these aliases keep happening and we'll handle them. There's no problem about it. Let any Ghazi come. Now talking about the situation in Afghanistan and its impact on Kashmir, I think a lot has been written on it, a lot has been said about it. Coming down to the Kashmir Valley, we are very clear, anyone who enters Kashmir Valley will not go back alive in whichever way. So our focus is very clear on counter-terrorism operations.
और इसी पर बहस हम करेंगे। सेना ने साफ लहजे में कह दिया है कि जो भी घाटी में बंदूक लिए हुए दिखाई देगा उसको मौत के घाट उतार दिया जाएगा। इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे मैं आपका तारुफ करवा दूं। सबसे पहले रामदेव सिंह सेंगर जी हमारे साथ हैं, रिटायर्ड कर्नल हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीरेंद्र सिंह है ब्यूरो चीफ हमारे, सर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और नावेद शिकोह साहब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, सर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हरीशचंद्र श्रीवास्तव जी हैं बीजेपी की तरफ से, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं डिबेट को आगे बढ़ाऊं और सबसे पहले मैं आऊंगी रामदेव सिंह सेंगर साहब, कर्नल साहब आपके पास, क्योंकि आज सेना ने जो बातें कही प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मुझे नहीं लगता कि वो कोई भी बातें नहीं नहीं थी या फिर कुछ अलग कहा गया था, क्योंकि सब जानते हैं, पूरा देश जान रहा है कि जैश ए मोहम्मद ने खुद इस आतंकी हमले की जिम्मेदारी ली थी। उसके बाद सेना ने कहा कि Pakistan के हाथ में रिमोट कंट्रोल है जिसके तहत वो जैश ए मोहम्मद को आगे बढ़ा रहा है और उसी के तहत आतंकी हमला हो रहा है। इसका क्या संदेश हम समझें कर्नल जी, क्योंकि लगातार जो घाटी के हालात हैं वो तो जस के तस बने हुए हैं।
देखिए दीपा जी, स्थिति को कंट्रोल करने में भी थोड़ी परेशानी आ रही है और इस परेशानी में जो हमारे नौजवान कश्मीर वैली के हैं वो ज़्यादा संख्या में हिस्सा न लें तो उनको एक तरह की एक चेतावनी दी गई है कि ताकि अगर वो ये ना कह सकें कि हमें पहले से नहीं बताया गया, क्योंकि ऑल आउट ऑपरेशन हमारा जब चल रहा था बीच बीच में कई दिक्कतें आई, उन दिक्कतों में कुछ राजनीतिक कारण थे, कुछ वहाँ की लोकल परिस्थितियाँ थी, एक बार रमज़ान के टाइम में भी बंद करना पड़ा था।
हम्म हम्म
तो कुल मिलाकर के सहानुभूति की जो लहर हमारे देश से उनके प्रति बार बार छोड़ी जा रही है, ये कहीं ना कहीं उसको प्रोत्साहन देती है कि वो उग्रवाद में शामिल हो। दूसरा ये है कि अगर वहाँ का नौजवान जिसको कि हम पत्थर उठा, जो पत्थर उठाता है, पत्थर फेंकने के बाद जब वो अरेस्ट होता है उसको छोड़ दिया जाता है और छोड़ने के बाद वो उनके संपर्क में आ जाता है, बाद में वही मिलिटेंट बन जाता है। तो अभी जो आर्मी कमांडर ने दी है वो मैं समझता हूँ एक तरह की चेतावनी को उन्होंने दोहराया है कि अगर भविष्य में अब कोई जो सामने आएगा तो उसको मरना ही होगा।
हम्म
और सेना के लिए आम रूटीन की बात है, इंसर्जेंसी में जब हम बैठे हुए हैं तो हमारा काम क्या है? एलओसी में बैठे हुए दुश्मन से लड़ना है, इंसर्जेंसी में बैठे इंसर्जेंसी को ख़त्म करना है।
ठीक।
लिहाजा जब अपने पास कोई पॉलिसी, अभी शायद जो है अगर जनरल ने कहा है कि उनको कोई ना कोई आदेश मिले होंगे, कोई ना कोई संदेश मिले होंगे, वो संदेश को उन्होंने दोहराया, दोहराने की कोशिश की है।
हम्म हम्म
मैं समझता हूँ इसमें कोई न तो नया है और न ही हम इसको मानने के लिए तैयार हैं।
हम्म
वहाँ का नवयुवक जब तक सामने से नहीं हटेगा, मिलिटेंट नहीं मारा जाएगा।
हाँ ठीक।
मिलिटेंट को पनाह कौन देता है, ये मैं जानना चाहता हूँ। वहाँ की आम जनता पनाह देती है, आम जनता को कौन रोकता है?
हम्म
वहाँ की सरकारें रोकती हैं।
हम्म।
वहाँ की सरकार को मदद कौन देता है? भारत सरकार मदद देती है।
हम्म।
भारत सरकार का पैसा, यहाँ के लोगों का पैसा पूरा जम्मू एंड कश्मीर में जाता है, खप जाता है, वहाँ के लोग खा जाते हैं और उड़ा देते हैं।
हाँ। ठीक है।
उसके बाद ढाक के तीन पात इंसर्जेंसी में वहीं बैठ जाते हैं।
ठीक है सर, लेकिन जब सरकारों का ही संरक्षण मिला हो तो फिर क्या कहा जाए, सेना तो फिर बेबस है। हरीशचंद्र श्रीवास्तव जी, मैं आपके पास आऊंगी क्योंकि देश में जो आग है वो भी आप देख रहे हैं, लगातार जो माहौल है वो जस के तस बने हुए हैं, गमगीन है पूरा देश और लगातार एक ही मांग हर तरीके से उठ रही है, हर तरफ से उठ रही है कि बदला लिया जाए। लेकिन वो हालात जो कश्मीर के हैं, जो तीन चार दिन पहले थे, चौदह तारीख से आज उन्नीस तारीख हो गई है, क्या परिवर्तन आया हालातों में? क्योंकि देश तो लगातार एक ही सवाल पूछ रहा है, जवाब भी मांग रहा है कि आखिर बदला कब मिलेगा। सेना ने आज सामने आकर वही सारी चीजें कही जो जनता जानती है, देश जानता है।
नहीं, देखिए, सेना ने जो कहा, आर्मी के जो चीफ ने कहा, उस पर हम लोगों को सवाल नहीं खड़े करने चाहिए।
हम्म। नहीं, उस पर तो सवाल ना मैं खड़े कर रही हूँ हरीशचंद्र श्रीवास्तव, ना मैं किसी को करने दूंगी।
आज जिन विषम परिस्थितियों में नहीं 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 तो ले नहीं
सेना पर सवाल खड़े करने का अधिकार तो किसी को है ही नहीं। मैं तो आपकी बात कर रही हूँ कि हालात पर कब बदलाव होंगे, हालात कब बदलेंगे।
नहीं आप आप ये देखिए कि जिन विषम परिस्थितियों में सेना काम करती है, आखिर कब तक बहुत सारे ह्यूमन राइट्स और बहुत सारी चीज़ें बीच में आके खड़ी हो जाती है।
हम्म। हम्म।
जब भी सरकार कोई टफ निर्णय लेती है तो तरह तरह के बातें कही जाती है कि साहब पॉलिटिकल इनिशिएटिव लेना चाहिए, ये लेना चाहिए, वो लेना चाहिए। आज जब ये हालात लगातार तीस साल से Pakistan ये सब करता आ रहा है, तीन दशाब्दियाँ हो गई, और वहाँ से उसने जो आईएसआई का प्लान था कि जो हिंदू रह रहे हैं घाटी में उनको एलिमिनेट करने का उसका जो प्लान था उसने वो किया, और फिर धीरे धीरे वहाँ के लोगों को प्रशिक्षित करके, पैसा दे करके, वहाँ के लोगों में जहर बो करके जिस तरह से वो लगातार इस प्रयास में लगा हुआ है, और कहीं ना कहीं वहाँ के भी जो युवा हैं वो भी गुमराह होकर के सड़कों पे इसी सेना पे जो उनकी रक्षा के लिए खड़ी रहती।
हम्म।
आपने बाढ़ जैसी विभीषिका में देखा था कि किस तरह से सेना ने पूरे कश्मीर घाटी में लोगों की रक्षा की, और उसी सेना पे ये सब पत्थर बरसाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आखिर कब तक ये मूक दर्शक बने रहेगी सेना? सेना ने जो निर्णय लिया है वहाँ की सुरक्षा की आवश्यकताओं को, कश्मीर की सुरक्षा की आवश्यकताओं को, बॉर्डर की सुरक्षा की आवश्यकताओं को देखते हुए लिया है, और आतंकवाद को नेस्त नाबूद करने के लिए लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे सबको सेना का जो निर्णय है और देश उसके साथ खड़ा है, सरकार उसके साथ खड़ी है।
ठीक, तो पूरे देश को उम्मीद है, पूरे देश को उम्मीद है हरीशचंद्र श्रीवास्तव कि हाँ।
और जहाँ तक सवाल है, ये समस्या कोई लंबे लंबे समय से चली आ रही है।
हाँ।
जब शुरू में, प्रारंभ में अगर इसका इलाज हो गया होता तो संभवतः ये समस्या इतनी लंबी न खिंचती, लेकिन यू ये हाँ, तो आज कश्मीर के लिए, भारत के लिए ये जरूरी था कि कुछ कड़े स्टेप उठाए जाते, वो सेना ने उठाया है।
बिल्कुल, पूरा देश यही सवाल कर रहा है कि जो एक्शन जो इनिशिएट अब किया जा रहा है वो अगर पहले ही किया गया होता तो पुलवामा का जो खामियाजा देश को भुगतना पड़ा वो नहीं भुगतना पड़ता। ठीक है, उमाशंकर पांडे भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं कांग्रेस की तरफ से। सर आपका भी स्वागत है। सवाल मेरा यही कि आज सेना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सेना ने साफ लहजे में कह दिया नागरिकों को, जो कश्मीर के आवाम है उनसे, कि आप जो प्रोपेगेंडा कश्मीर में फैलाया जाता है उसका कृपया करके हिस्सा ना बने, सरकार का साथ दे, सेना का साथ दे और आतंकवाद को खत्म करने में मदद करें।
जी, निश्चित रूप से देखिए ये बेहद ज़रूरी भी है और ये होता रहा है। हमेशा कुछ ख़ास लोग हैं जिनको निश्चित रूप से इन गतिविधियों से फ़ायदा पहुंचता है, वो लगातार भड़काऊ बातें करके यूथ को ब्रेन वॉश करने की कोशिश करते रहते हैं और उसमें वो जब इस टाइप के फिदायीन मिलते हैं उनको, अब तो india में मिलने लगे, पहले तो क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन के थ्रू वो आया करते थे। तो ये जो माहौल बना है उसको रोकने के लिए सेना ने ये जो ऐलान किया, निश्चित रूप से वो सराहनीय कदम है।
हम्म
और देखिए एक चीज़ को समझना बेहद ज़रूरी है कि भारत की जो सेना है वो शौर्य और वीरता की अप्रतिम मिसाल है, जिसने देश के सबसे दुर्गम क्षेत्र की रक्षा करते हुए तमाम बार ये साबित किया है, हर बार ये साबित किया है कि वो विश्व की सर्वश्रेष्ठ सेना है।
हम्म
तो हमारी सेना पर देश के सभी नागरिकों को गर्व है और निश्चित रूप से उस पर किसी भी तरीके की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म
कांग्रेस पार्टी सरकार के साथ खड़ी है तो सरकार का भी ये पूरी तरीके से धर्म है कि वो चुनावी फायदे के लिए सेना को राजनीति का हिस्सा ना बनाए।
हम्म बिल्कुल, सेना पर पूरे देश को गर्व है। जितना गम है, जितना गुस्सा है देश में, उतना ही गौरवान्वित देश महसूस कर रहा है इस शहादत के बाद। नाविश को मैं आपके पास आ रही हूँ। उरी 2016 में जो अटैक हुआ था वो 20 सालों के बाद कहा जा रहा था कि सबसे बड़ा अटैक है। उसके बाद उसकी जिम्मेदारी भी जैश ए मोहम्मद ने ली। उसके बाद दो सालों के बाद 2018 में पुलवामा का हमला होता है, उसकी जिम्मेदारी भी जैश ए मोहम्मद ही लेता है। लेकिन आपको भी लगता है कि रणनीति बदलनी होगी, क्योंकि जो प्रायोरिटी में है सेना के, आखिर उसको नेस्तनाबूद करने में कहाँ पीछे रह जाती है सेना?
देखिए
सवाल नहीं है, बस समझने की कोशिश है, हालातों को बदलने की कोशिश है।
देखिए सबसे पहले तो ये जो सेना कदम उठाने जा रही है इसका स्वागत करना चाहिए, इसका सबको साथ दे रहे हैं और इसका बहुत ही ज़्यादा इसका स्वागत करें।
हम्म
और सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये जो कदम उठाने जा रही है सेना, ये बहुत पहले सेना को इस बात की आज़ादी देना चाहिए है थी कि वो इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं वहाँ पर, जो इस तरह आर्मी के दुश्मन है एक तरीके से, कितने अपमानित होती है आर्मी जब पत्थरबाजी वहां पर होती है, मारे जाते हैं, शहीद होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो सबसे पहली चीज तो इस बात पे गौर करना होगा कि हमारे सरहद पार के जो दुश्मन हैं उनसे ज्यादा खतरनाक ये अंदर के लोग हैं और इनसे सख्ती से निपटना पड़ेगा। मानवाधिकार से जुड़े हुए तमाम लोग, उनको भी इस बात पे गौर करना पड़ेगा। जब हमारे 10 सैनिक शहीद होते हैं तो उससे बेहतर है कि क्रिमिनल या आतंकवादी मार दिए जाए, क्योंकि इनका जीवित रहने से बहुत नुकसान है देश के लिए, समाज के लिए, मानवता के लिए नुकसान है। और उनको भी इस बात पे गौर करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह सख्ती की कार्रवाई की बहुत ज़रूरत है। और मैं समझता हूं कि अब सरकार और आर्मी और इस देश की जनता इस कदम में आगे आएगी।
हम्म।
जनता साथ दे रही है, जनता के दिल की ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द ऐसी कार्रवाई हो जहां इस तरह के आतंकवाद का समर्थन करने वाले लोग नेस्त नाबूद हो जाएं और इस देश में और घाटी में फिर से एक बार खुशहाली हो।
हम्म।
एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि ये चीजें जो हो रही हैं ये इतनी देर में क्यों हो रही हैं? भाजपा सरकार जिस तरीके से अब कह रही है कि मैं सख्त कदम, अरे सख्त कदम तो बहुत पहले उठाने की जरूरत थी, बहुत विश्वास था।
बिल्कुल।
ये सरकार जब आई थी, भाजपा सरकार, मोदी जी के ऊपर बहुत विश्वास था और इस बात के लिए बहुत हम लोग उम्मीदें लगा रहे थे कि आतंकवाद का नामो निशान मिट जाएगा।
हम्म।
आतंकवाद कतई नहीं मिटा बल्कि बढ़ा है, ये दुखद बात है। लेकिन देर से आए लेकिन दुरुस्त आए, जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई होने की बहुत जरूरत है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। वीरेंद्र जी, मैं आपके पास आ रही हूँ। कल भी हमने जब देखा कि पहले पुलवामा का हमला होता है, चालीस जवान शहीद हो जाते हैं, उसके बाद कल देर रात लगातार मुठभेड़ होती है, सत्रह घंटे तक मुठभेड़ चलती है, उसके बाद पांच जवान फिर से शहीद हमारे हो जाते हैं, एक बड़ी शहादत देश को फिर से उठानी पड़ती है। लेकिन लगातार कल भी वो तस्वीर वहां से आई थी जब पत्थरबाजों को रोकने के लिए सेना के एक जवान को हमने देखा कि लाउड स्पीकर लगा के बोलना पड़ रहा था कि आप लोग अपने घर वापस चले जाइए, आपकी जान कीमती है, हम आप लो, लोगों की जान जोखिम में नहीं डाल सकते। ऐसे हालात जब तक रहेंगे सेना कैसे कार्रवाई कर पाएगी, कैसे एक्शन ले पाएगी?
देखिए, jammu Kashmir में राष्ट्रपति शासन है और राष्ट्रपति शासन मतलब केंद्र का शासन, बीजेपी का शासन।
हम्म। हम्म।
और बीजेपी सरकार को पाँच साल मिले कि jammu Kashmir के हालात सुधारे और वहाँ पर अब घटनाएं तो रुकी नहीं, घटनाएं तो हो ही रही हैं।
हम्म।
तो अब सेना तो पहले भी काम कर रही थी, सेना आज भी अपना काम करेगी।
हम्म। हम्म।
सेना के लिए कोई अलग से व्यवस्था तो की नहीं गई है, सेना को ऑर्डर चाहिए होते वो ऑर्डर मिलते रहे समय समय पर। और कश्मीर में जो इन्होंने शांति की कोशिशें की, जो उन्होंने राजनीतिक पहल की, महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार चलाई, अब ये सब चीज़ों का जवाब बीजेपी देना कि इस देश में कब तक जवान मरते रहेंगे
हम्म। हम्म।
बिल्कुल सही,
हम्म।
और कब तक ये महबूबा मुफ्ती और मुफ्ती मोहम्मद सईद और जैसे लोगों के साथ मिलकर सरकार चलाएंगे, मिलकर सरकार बनाएंगे। क्योंकि आतंकवाद के खिलाफ बीजेपी का एजेंडा बहुत क्लियर था
हम्म।
बिल्कुल।
कि वो एक के बदले दस सर लाएंगे। वो दस सर की जरूरत अब देश की जनता महसूस कर रही है। अगर ला सकते हैं तो बताएं, ऐलान करें, नहीं ला सकते हैं तो जनता तो अपने आप जवाब देगी ही।
हम्म। हम्म।
सियासत में बड़े बड़े वादे करने के बाद अगर उनको आप अमल में नहीं लाएंगे तो जनता देर सवेर आपको उसके उसका उसकी सजा देगी।
हम्म।
तो ये कश्मीर का जो मुद्दा है कांग्रेस नहीं हल कर पा रही थी पिछले साठ पैंसठ साल से, तभी तो बीजेपी को मौका दिया गया कि मारो, कोई रोक नहीं रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल यही सवाल,
केदार जाधव को के साथ क्या हुआ हमारे Pakistan में, हमारे जो केदार जाधव बंदी बनाए गए थे, सरबजीत के साथ क्या हुआ, उनकी पत्नी के मंगलसूत्र तक उतरवाए गए। और हम चीनी मंगा रहे हैं Pakistan से, हम मोस्ट फेवर्ड नेशन का उनको दर्जा दिए बैठे हुए हैं, हम तमाम सारे उनको तेल देते हैं, तमाम चीजें हैं। तो इन सब पर सोचने की बात आई है, सेना तो अपना काम करेगी ही।
बिल्कुल ठीक ठीक। इसी सवाल के साथ मैं हरीश जी आपके पास आ रही हूँ फिर से, क्योंकि अगर आप भी एक्शन नहीं लेते, कोई बड़ा एक्शन देश अब चाहता है, लेकिन मुझे लगता है कि उरी के बाद जो लगातार गुणगान हुआ सर्जिकल स्ट्राइक का, सेना की सराहना की, वो अच्छी बात, देश ने गौरवान्वित खुद को महसूस किया, लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक का जो गुणगान हुआ उसके बाद लेकिन वहां से जबरदस्त रिएक्शन पुलवामा हमले के तौर पर आ गया। सर, ऐसी सर्जिकल स्ट्राइक का या फिर ऐसे एक्शन का क्या फायदा जिसका जबरदस्त रिएक्शन मिले, हम सेना को डरा भी नहीं पाते पा, Pakistan की।
नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए, हम लोग अगर चीज़ों की समीक्षा करें तो सच्चाई भी सामने आती है।
हाँ। हाँ।
मोदी सरकार के पहले किस तरह से देश के अंदर आतंकवादी हमले हो रहे थे, सैकड़ों की संख्या में लोगों की जान गई थी। दिल्ली को, दिल्ली में कई घटनाएं हुई थी, बनारस में संकट मोचन में हुई थी, अयोध्या फैजा कचहरी में फैजाबाद अयोध्या में हुई थी, और मुंबई में कितनी बड़ी घटना हुई।
हम्म।
इस तरह से जो सुरक्षा बल हैं उन्होंने काम किया, इंटेलिजेंस ने काम किया, तो जो ये आतंकवाद आतंकवादी ये ताकतें हैं जो देश के अंदर जानो माल के नुकसान पहुंचा रही थी, उसमें वो कामयाब नहीं हो सकी।
हम्म। हम्म।
सुरक्षा बलों ने उन पर इतना काबू पाया। लेकिन कश्मीर का जो स्ट्रेटजिक पॉइंट है, जो वहाँ का इन्फिल्ट्रेशन है, वो एक बड़े कारण है जिसके कारण कश्मीर में आतंकवाद को पूरी तरह से नेस्तनाबूद नहीं किया जा सका।
हम्म।
उसका एक कारण और भी है कि जो सेपरेटिस्ट फोर्सेज हैं वहाँ, वो वो इसको बल देती रहती, वो उनको पनाह देती रहती हैं,
हम्म। लेकिन हरीश जी, सवाल
नहीं, साढ़े तीन साल तो
वो उनको संबल देती
सवाल यही है ना
आप सरकार बना के
रहती हैं।
हरीश जी,
बैठे रहे उनके साथ,
और और और
हाँ,
इसका भी जवाब दे दीजिए।
और और
तब आप भी सरकार
साढ़े तीन
सरकार ने
में थे,
साल तो आप उनके साथ
सही कह रहा,
सरकार
जो है सरकार बना के मलाई खाते रहे।
बहुत घातक रहा, वो बहुत घातक रहा।
सरकार
तब आप भी सरकार में थे जब पत्थरबाजों से एफआईआर वापस ली गई थी, उसका
सरकार ने
हम्म।
भी तो जवाब आपको देना होगा।
बुरहान वानी के परिवार को मुआवजा देने आपके मुख्यमंत्री गए थे।
देखिए, नहीं देखिए देखिए
ये सारी चीजें आप कर रहे थे वहां पर, क्यों? क्योंकि सत्ता आपको चाहिए थी, सत्ता के लालची लोग हैं आप।
देखिए, कांग्रेस को तो शर्म आनी चाहिए। कांग्रेस के कारण ये, ये
शुरू हो गया
सरकार में आप हो पांच साल से, शर्म कांग्रेस को आनी चाहिए।
उमाशंकर जी, आपको तो बोलना नहीं चाहिए।
मैडम, मैं
सारी कश्मीर जो नासूर है वो कांग्रेस की देन है। आपको शर्म आनी चाहिए इस तरह की बात करते
अरे आप भी चौदह साल रहे हो
अरे पहुंच गए
हुए।
वहां, जो
नेहरू पे।
आपको बिल्कुल शर्म, कांग्रेस को शर्म में डूब मरना चाहिए।
पॉलिसी है अटल बिहारी वाजपेयी जी की देन है। कुछ इतिहास पता है आपको?
कांग्रेस के कारण कश्मीर की समस्या नासूर बनी है।
आपको कुछ इतिहास भूगोल पता है?
कश्मीर इसकी जड़ में है, कांग्रेस पार्टी इसकी जड़ में है, कांग्रेस की हुकूमतें इसकी जड़ में है।
नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कश्मीरियत जमहूरियत की बात की थी, कांग्रेस ने नहीं की थी।
कांग, कांग्रेस पार्टी को शर्म में चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, जिसके कारण कश्मीर की समस्या नासूर बनी।
कांग्रेस ने सेपरेटिस्ट को बुला के कभी मीटिंग नहीं की थी, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने बुला के मीटिंग की।
कांग्रेसियों को भूलना नहीं चाहिए, शर्म आनी चाहिए उनको इस तरह की बात करते हुए।
कांग्रेस कभी बुल, बगैर बुलावे के बिरयानी खाने Pakistan नहीं गए थे।
आप आपको शर्म नहीं आती इस तरह की बात करते हुए?
हाफिज सईद के पास दूध भेजने का काम मोदी जी ने किया था, कांग्रेस ने कभी नहीं किया।
बोलिए मत, आपको बोलने का कोई हक नहीं है, आपको बोलने का हक नहीं, बोलिए मत आप।
और इसी मजहर, इसको, इसका क्या नाम है, ये
हाँ।
ये कश्मीर समस्या जो नासूर बनी उसके पीछे कांग्रेस है, कांग्रेस है, कांग्रेस
आतंकवादी जिसको आप दामाद बना के बिरयानी खिलाते हुए छोड़ने कांधार तक गए थे,
ठीक है, हो गया।
है। कांग्रेस की जो
ऐसे
आप
नीतियां रही उसके
थोड़ा सा
आपके दामाद
कारण आज
तो
बना के आप ले
कश्मीर
शर्म कर लीजिए, ऐसे
गए थे आप, ये जो
समस्या नासूर बनी।
संवेदनशील मसले पर भी
इसके और,
मजहर है
सियासत करेंगे आप लोग। ठीक है,
और, और आपको तो आप आपको तो
इसको आप छोड़ने गए थे, ये जैश का
ठीक है,
अपने मुंह पे टेप लगाना चाहिए।
सरगना आप छोड़ने गए थे कांधार।
कांग्रेस पार्टी को
ठीक है, बस हो गया।
शर्म आपको आनी चाहिए।
बेशर्मी बेशर्मी भरी बातें कांग्रेस पार्टी के लोगों को नहीं करनी चाहिए।
बट बेशर्मी का चादर ओढ़े हुए भारतीय जनता पार्टी आज सेना के
ये कांग्रेस की बेशर्मी के कारण आज ये
ठीक है उमाशंकर पांडे,
पीछे छिपने का जो
देश की समस्याएं
ठीक है,
असफल प्रयास कर रही
नासूर बनी,
और
है, जनता जवाब देगी।
आतंकवाद पनपा। ये कांग्रेस ये कांग्रेस की हुकूमत का
ठीक है, ठीक है, बस।
अजहर मसूद।
परिणाम रहा कि देश में नासूर पनपा।
अजहर मसूद।
अजहर मसूद।
कांग्रेस के लोगों को शर्म करना चाहिए, अपने मुंह पे टेप लगाना चाहिए।
Masood Azahar, ठीक है, ठीक है। मैं आ, कर्नल सेंगर भी हमारे साथ हैं। आ, इस संवेदनशील मसले पर तो कम से कम मैं कह रही हूं कि सियासत मत करिएगा प्लीज, सुनिए तफसील से। आ, कर्नल सेंगर, देखिए, इंटेलिजेंस से पहले ही इनपुट मिले थे, क्योंकि देश की जनता कागजी कार्रवाई पर यकीन नहीं करती। जिन्होंने अपना बेटा खो दिया, जिन्होंने अपना बाप खो दिया, भाई खो दिया, पिता खो दिया, उन सबको कागजी कार्रवाई आप हम जाके बताएंगे, इतना वक्त नहीं है उनके पास। मैं ये आपसे समझना चाह रही हूँ कि इंटेलिजेंस इनपुट अगर पहले ही मिले थे, पहले ही कोई बड़े हमले की आशंका थी, तो फिर कहाँ कमी रह गई? रणनीति बदलने की जरूरत है वाकई में?
देखो दीपा, इंटेलिजेंस जो रिपोर्ट है ये एक नॉर्मल रिपोर्ट थी, इसको एक्शनेबल रिपोर्ट नहीं कहा जाता है।
हम्म हम्म हम्म
इंटेलिजेंस एजेंसियों की हैबिट होती है कि छोटी भी घटना कहीं भी होती है उसको सारे फोर्स को एक साथ दे दिया जाता है।
हम्म हम्म
जहां तक राजनीतिक इच्छा शक्ति का सवाल है, मैं आपके चैनल के माध्यम से पहले भी कह चुका हूं कि हमारे देश के अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे पास कोई नेशनल डिफेंस पॉलिसी नहीं है कि आतंकवादियों से कैसे निपटा जाएगा।
हम्म हम्म
तो मेरा ये निवेदन है दोनों राजनेताओं से जो यहाँ पर बैठे हैं, आपके चैनल में सिर्फ यहाँ पर डिस्कशन करें ना करें, अपने केंद्रीय नेताओं के पास ये बात पहुंचाएं कि सबसे पहले आप 24 आवर्स बैठिए, सारे राजनेता इकट्ठे होकर के डिफेंस पॉलिसी ईजाद कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
हम आपको एक याद दिलाते हैं कि एलटीटी नाम का एक ऐसे उग्रवादी संगठन श्रीलंका में फैल गया था, वो भी इसी तरह का नासूर था जैसा ये नासूर हमारे जे एंड के में फैला हुआ है।
हम्म
एलटीटी को क्या किया गया, 15 दिन के अंदर श्रीलंका सरकार का बिल पावर इतना बड़ा था कि उसने एलटीटी को खत्म कर दिया। वो भी उन्हीं के आदमी थे।
वो भी हमारे आदमी थे, उन्हीं की तरह उग्रवाद फैलाते थे। उन्होंने क्या किया, पहले 50 किलोमीटर का दायरा बनाया, फिर 40 का बनाया।
हम्म।
जो 10-10 किलोमीटर के दायरे में लोग मिलते जाते थे उनको गांव के गांव खाली करा करके जो वहां के नागरिक थे उनको रखा जाता था, बाकियों को मार दिया जाता।
हम्म। हम्म।
क्या हुआ श्रीलंका का? किसी ने कुछ नहीं कर पाया। ह्यू एंड क्राई मानव अधिकार वालों ने मचाई, ह्यू एंड क्राई बाकी लोगों ने मचाई, लेकिन आज श्रीलंका फ्री हो गया।
हम्म।
Similarly I am telling in Punjab, Punjab में लोगों, अभी जे एंड के में क्या हो रहा है, आप फ्री का राशन देते हैं, फ्री के पैसे देते हैं, और उसके बाद आतंकवादी Pakistan से भी पैसे लेते हैं और आपसे भी पैसे लेते हैं, आपका खाते हैं और आपकी ही नहीं बजाते हैं।
hmm. हाँ। नहीं कर्नल सेंगर, मैं यही यही सवाल यही सवाल मैं तो हाँ।
शर्म की बात यह है कि मैं कहूं मैडम, दो तीन चीजों को अगर भारत सरकार ध्यान दे, मेरा एक सुझाव है कि डिफेंस पॉलिसी बनाइए, इजराइल से सीखिए, अगर एक को मारे तो दस को मारिए।
हाँ। हम्म। ठीक है।
दूसरा एक पॉइंट यह है कि जम्मू एंड कश्मीर के लिए सही वक्त आ गया है, पूरा देश उद्वेलित है कि तीन भागों में बांट दो, जे के एल, जम्मू को अलग करो, कश्मीर को अलग करो, लद्दाख को अलग करो, तीन स्टेट बना दीजिए, आपको कोई नहीं रोक रहा है।
हाँ। हम्म।
370 खत्म ना भी कर पाओ तो आप तीन स्टेट बना सकते हैं।
हरीश जी जवाब।
जब तीन स्टेटों का बॉर्डर बन जाएगा तो हमारा केवल केंद्रीकरण के के ऊपर रहेगा और के के लोगों को अपने साथ मिलाने के लिए उन राजनीतिक प्रतिभाओं की जरूरत है, जो राजनीतिक वहां के एमएलए हैं, एमपीज हैं, सरपंच हैं, बाकी लोग हैं, लोकल, उनको साथ में लेकर के उनको समझाने की कोशिश करो।
हाँ। हाँ। हाँ।
अगर वो नहीं आते तो डंडा मार करके उनको समझाओ, फिर भी नहीं मारते तो गोली मार दो।
बिल्कुल।
ये समय आ गया है।
हाँ।
हरीश जी से भी कहूंगा, डॉक्टर उमाशंकर से भी कहूंगा कि जो मैं कह रहा हूं इसको कृपया सूचीबद्ध करके तीन चार पॉइंटों को अपने शीर्ष नेतृत्व में पहुंचाइए और इस बहस का कोई फायदा नहीं होगा।
हाँ।
हरीश जी, उमाशंकर जी, ब्यूरो चीफ जी बैठे हुए हैं, पत्रकार जी बैठे हुए हैं, कोई फायदा नहीं होगा जब तक कि हम इसकी पॉलिसी नहीं बनाएंगे। और फौज को डॉक्ट्राइन चाहिए, फौज को लिखित में चाहिए कि भाई अगर ये टारगेट के ऊपर हमला होता है तो मैं सियालकोट उड़ा दूंगा, अगर मेरी कानबाई पे हमला होता है तो मैं लाहौर में बम उड़ा दूंगा। रही तीसरी चीज, पीओके किसका है? कांग्रेस कहती पीओके हमारा है, बीजेपी कहती हमारा अभिन्न अंग है, जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है।
ठीक।
आखिर जो पीओके है, पीओके में आपको जाने से कौन रोक रहा है? विश्व शक्ति आपके सामने नहीं कह सकती है क्योंकि पीओके हमारा अंग है, Pakistan ने उसमें जबरदस्ती कब्जा कर रखा है, उसको कब्जा छुड़ाइए और वहां मारिए सालों को जाकर के, तब वो दुरुस्त होंगे।
ठीक है हरीश जी।
अदरवाइज आप यहां पर करते रहिए, लड़ते रहिए, कुछ होने वाला नहीं है।
ठीक है हरीश जी, मैं आपके पास आ रही हूँ। देखिए, पूरे देश की निगाहें इस वक्त केंद्र सरकार पर टिकी हुई हैं कि आखिर कब सरकार बदला लेगी, पूरा देश ये जानना चाह रहा है। मैं भी आपके पास सीधे आ रही हूँ, ये पूछ रही हूँ आपसे मैं कि कश्मीर के हालातों में परिवर्तन आखिर कब होगा? जो पत्थरबाज वहां पर है, मैं तो उनको आतंकवादी ही कहती हूँ, और मैं ये जानना चाहती हूँ आपसे कि कश्मीर के हालात आखिर कब बदलेंगे, क्योंकि देश जानना चाहता है यही।
उसी हालात को बदलने के लिए जो आर्मी चीफ ने आज कहा है, उसी हालात को बदलने के लिए कहा है। और माननीय प्रधानमंत्री जी ने, माननीय गृह मंत्री जी ने स्पष्ट इस बात का लोगों से भी कहा है, बयान भी दिया है, सेना को भी कहा है कि वो उसको क्या करना है वो सेना तय करे।
चुनावी सभा में व्यस्त हैं।
सरकार की तरफ से खुली चीट है, समय
ये कितनी बार
ठीक
और रणनीति वो सेना को तय करनी है।
प्रधानमंत्री जी कह चुके हैं पांच सालों में?
सेना निश्चित रूप से
ठीक है, नहीं ठीक है हरीश जी, ठीक है,
सेना तय करेगी और सेना उस पर एक्शन लेगी।
ठीक है, ठीक है। आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वक्त की कमी है और मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि सियासत करने से अच्छा है कि ऐसे संवेदनशील मुद्दों पर सीधा एक्शन लिया जाए, क्योंकि देश भी यही जानना चाहता है। लगातार देश में जो उबाल है, जो भावनाओं का जन सैलाब सड़कों पर उतरा हुआ है, वो यही पूछ रहा है देश की सरकार से कि आखिर एक्शन कब लिया जाएगा। इसी के साथ दोपहर वॉर में बस इतना ही, लेकिन आप बने रहिए Bharat Samachar के साथ। नमस्कार।